इस सवाल में गिवन है आ, एक पार्टिकल मूव कर रहा है एक्स एक्सिस पे, x equal to this expression. पूछा गया है कि पार्टिकल की पोजीशन क्या होगी जब वो मैक्सिमम स्पीड अचीव कर लेगा, ये पूछा गया इस सवाल में। तो यहां पर इसमें कॉन्सेप्ट लगेगा मैक्सिमम मिनिमा का, पहले उसको समझ लेते हैं क्या कॉन्सेप्ट होता है। अगर आपको कहीं ऐसा गिवन है y equal to x square plus two x plus three, अगर मुझे y की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है या मिनिमम वैल्यू निकालनी है तो उस केस में एक कंडीशन होती है, जब भी आपको y मैक्स या y मिन निकालना है तो उस केस में वहां पर dy by D x zero होता है। ऐसा क्यों होता है देख लेते हैं। ये आपको पता है एक पैराबोला की इक्वेशन है, अपवर्ड ओपनिंग पैराबोला, ऐसा कुछ बनेगा, एग्जैक्ट नहीं है ग्राफ बट हाँ इसको एक रिप्रेजेंटेशन के लिए बनाया गया है, ऐसा बनेगा। तो यहाँ पे देखें आप, for this expression minimum value of y कहाँ पे आएगी, ये y रिप्रेजेंट कर रहा है और ये x मिनिमम वैल्यू यहाँ पे आएगी। मिनिमम वैल्यू यदि यहाँ पे आएगी तो आप चेक करें इस ग्राफ का स्लोप, इस ग्राफ का स्लोप निकालना है मुझे, तो slope will be given by dy by dx। ठीक है, अगर मैं इस पॉइंट पर स्लोप निकालता हूं तो मुझे इस पॉइंट पर टेंजेंट ड्रॉ करनी पड़ेगी। आप देखें टेंजेंट ड्रॉ कर दी तो स्लोप नेगेटिव आ रहा है, आगे बढ़ूंगा तो वो स्लोप की स्टीपनेस कम हो रही है तो नेगेटिव में वैल्यू कम हो रही है। मान लेते हैं कि यहाँ पे स्लोप लेट से माइनस थर्टी रहा होगा, फिर आपका स्लोप घट रहा है, नेगेटिव में ही है, तो माइनस ट्वेंटी माइनस करते करते वो जीरो की तरफ बढ़ रहा है। जब मिनिमम वैल्यू आ गई है तो स्लोप आपका जीरो आ गया है। इसके बाद फिर से जब आगे बढ़ेगा ग्राफ तो वो स्लोप पॉजिटिव हो जाएगा। तो यहाँ पे स्लोप की वैल्यू नेगेटिव टू पॉजिटिव आपको चेंज करानी है, और जिस पॉइंट पे वो नेगेटिव से पॉजिटिव होना शुरू होगी उस पॉइंट पे आपके ग्राफ को ऐसे पलटी मारनी पड़ेगी, तो आप मिनिमा अचीव करना पड़ेगा। ऐसा ही आप उल्टा भी देख सकते हैं, अगर y equal to minus x square plus two x plus three ऐसा कुछ ग्राफ है तो डाउनवर्ड ओपनिंग पैराबोला है, ये पैराबोला आपका ऐसा बनेगा। तो यहाँ पे स्लोप शुरू में पॉजिटिव है और फिर नेगेटिव है, लेकिन जहां पर मैक्सिमा आएगा वहां पर स्लोप जीरो होता है। तो मैक्सिमा और मिनिमा पर स्लोप जीरो होता है, dy by d x is zero. कैसे यूज करेंगे इस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे देखते हैं।
यहाँ पे आपको गिवन है पोजीशन, पहले आप v का एक्सप्रेशन निकाल लें। अगर x गिवन है, x is nine t square minus t cube, then velocity will be given by dx by dt, that is 18t minus 3t square is equals to 0। तो ये आपका तीन तो कॉमन निकाल लें, 3t कॉमन निकाल लें बेसिकली, 6 minus t is equals to 0। ये आपकी वेलोसिटी आ गई। या ये करने की वेलोसिटी जीरो करने की जरूरत है क्या? नहीं है शायद। यहाँ पर वेलोसिटी करने की जीरो करने की जरूरत नहीं है। x गिवन है, वेलोसिटी का एक्सप्रेशन निकाल लिया। अब हमें निकालना क्या है, पोजीशन निकालनी है जहां पर वेलोसिटी मैक्सिमम हो। जैसे हमने एक्सप्रेशन देखा था y equal to function of x plus three, इसका मैक्सिमा या मिनिमा कहाँ आता है? जब dy by d x zero होता है। अगर मुझे वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है तो इस एक्सप्रेशन का डिफरेंशिएशन या dv by d t will be zero at that point. तो इस v मैक्स निकालने के लिए यहाँ पे आप dv by dt को जीरो करोगे, उससे करने से क्या होगा, डिफ्रेंशिएट करोगे दोबारा से, 18 minus six t is zero, t equal to three seconds, t equal to तीन सेकेंड पे आपकी वेलोसिटी मैक्सिमम आएगी। तो आपको टाइम मिल गया, आप टाइम को वापस यहाँ पुट कर दें, यहाँ पुट करेंगे t इक्वल टू थ्री को, तो x comes out to be nine into nine, three का स्क्वायर नाइन हो गया, और ये सत्ताईस, eighty one minus twenty seven, fifty four is your correct answer. बहुत इंपॉर्टेंट सवाल था। क्या सीखा हमने कि जब भी किसी एक्सप्रेशन का मैक्सिमम या मिनिमम निकालना है तो उस एक्सप्रेशन को डिफरेंशिएट करके जीरो के बराबर करना पड़ेगा, क्योंकि जहां पर आपका ग्राफ मैक्सिमा या मिनिमा अचीव करेगा वहां पे ग्राफ का स्लोप जीरो आता है।